हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे कि cancer ascendant हो और सैटर्न अगर आपके फ़र्स्ट हाउस में बैठा हो तो उसका क्या रिजल्ट होता है। उसको शुरू करने से पहले मैं एक आपको थोड़ा सा दूसरे हाउस का भी एक बता देता हूँ, बिकॉज मेरे पास एक कमेंट आया था एंड ही वाज आस्किंग कि अगर सैटर्न सिक्स्थ हाउस में बैठा हो तो उसका क्या इफेक्ट होगा अगर वो cancer ascendant का हो तो। मैं आपको ये बोलूँगा जी कि मैं वैसे तो बोलूँगा जी कि आप इसका, जब मैं इसके इस हाउस में सैटर्न के बारे में बताऊँ तभी आप वो वीडियो देखें तो अच्छा रहेगा। बट एज एन शॉर्टफॉल कि अगर आपको अभी नेसेसरी है या आपको कुछ प्रॉब्लम्स है तो मैं उसके रिगार्डिंग मैं आपको थोड़ा सा अभी बता देता हूँ इसके रिगार्डिंग कि सैटर्न अगर आपके सिक्स्थ हाउस में बैठा रहेगा तो आप अगर नोटिस करेंगे, sorry this is not the sixth house, this is the fifth house, this is the sixth house. अगर सैटर्न यहाँ बैठा है आपके नाइन्थ नंबर पे, आप cancer ascendant है और सिक्स्थ हाउस में बैठा है सैटर्न यहाँ पे, तो आपका क्या रिजल्ट होगा? देखिए आपके लिए मैं यही बोलूँगा जी कि ज़िंदगी में ना स्ट्रगल बहुत है, ठीक है, लेकिन स्ट्रगल के बाद उसका एक्सपीरियंस मिलता है और इस एक्सपीरियंस जब मिलता है तो आप वो भूलेंगे नहीं। उस एक्सपीरियंस से आपको गेन होगा, आपको फ़ायदा होगा। आप अगर देखेंगे तो इलेवेंथ हाउस का ओनर सैटर्न है और जो कि एट्थ हाउस है आपका, जो कि सिक्स्थ हाउस में आके बैठा है। अगर सिक्स्थ हाउस में आके सैटर्न बैठा है, एट्थ हाउस का ओनर हो गए, तो एक नीच भंग राजयोग बना देता है ये यहाँ पे, और इसका आपको फ़ायदा मिलेगा। लेकिन इसका फ़ायदा यही मिलेगा जी कि आपको यहाँ पे बैठा हुआ सैटर्न आपको स्ट्रगल से एक्सपीरियंस दिलाएगा और एक्सपीरियंस से आप गेन करेंगे, बहुत अच्छा गेन करेंगे, फ्यूचर में करेंगे। आपके साथ आपके साथ कुछ दिक्कतें ज़रूर होंगी regarding the tenth house which is your seventh house, क्योंकि सैटर्न टेंथ को भी रूल करता है, कैप्रिकॉन को रूल करता है, और यहाँ पे सेवेंथ हाउस में बैठ, सेवेंथ हाउस पे कैप्रिकॉन है आपका। यहाँ पे क्या दिक्कत आएगी कि वाइफ से थोड़ा डिस्टेंस हो सकता है और क्या बोलते हैं उनसे थोड़ी तकलीफ़ हो सकती है, या तो वो दूर चली जाएंगी आपसे, या तो उनकी कोई प्रॉब्लम होगी आपके साथ। तो उनका ख्याल रखिए, उनके हेल्थ का ख्याल रखिए, और अगर वो डिस्टेंस पे चली गई हैं आपसे या दूर हैं आपसे या ज़िंदगी से ही दूर हो गई हो गई हैं आपके, तो मैं आपको यही बोलूँगा जी कि उसको एक्सेप्ट करिए और अपने आप को स्ट्रॉन्ग करिए और उसके बाद आगे बढ़ने की कोशिश करिए। सैटर्न के आप यहाँ पे रेमेडीज़ कर सकते हैं, बिल्कुल करिए। रेमेडीज़ करने में आपको सैटर्न नीच भंग राजयोग का बहुत अच्छा फ़ायदा देगा। स्ट्रगल रहेगा लेकिन आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। अब बात करते हैं जी कि जिस हमारा मेन टॉपिक है जो कि है सैटर्न अगर लगन में ही बैठे हो, cancer ascendant हो, तो क्या रिजल्ट देगा। सैटर्न जैसे मैंने आपको पहले भी बोला है इस वीडियो में जी कि टेंथ और इलेवेंथ हाउस का ओनर तो होता ही है, और यहाँ पे सेवेंथ और एट्थ हाउस में का ओनर बन के फ़र्स्ट हाउस में जाके बैठा है, क्योंकि आपके सातवें घर पे लिखा है टेन और आठवें घर पे लिखा है इलेवन। अब बात ये आती है कि यहाँ बैठा हुआ सैटर्न आपको क्या रिजल्ट देगा। यहाँ बैठा हुआ सैटर्न आपको करेजियस बनाएगा, हिम्मत वाला बनाएगा, लेकिन आप ना दुखी हैं यार, आप क्यों दुखी हैं? Don't be sad.
आपको दुखी नहीं रहना है। कोशिश करिए अपने दिल को ना मनाने की, जिकी ज़िंदगी जैसी है वैसी ही सही, क्या फ़र्क पड़ता है। आप ना यहाँ पे बैठे हुए सैटर्न से ना परेशान होंगे, क्योंकि क्या होता है कि मून के साथ सैटर्न, यहाँ पे फोर्थ हाउस लिखा है तो मून रूल करता है। Fourth house is a cancer ascendant, cancer को रूल करता है मून। और जब मून यहाँ पे रूल कर रूल कर रहा है ना यहाँ पे, तो मून और सैटर्न का बनता नहीं है। और जब उनका बनता नहीं है तो फिर क्या होता है जी कि वो ना सैटर्न ना दिल को बहुत दर्द देता है। तो आपके दिल में दर्द है, आपको दिल, आप खुश नहीं है, आपका दिल खुश नहीं है, और आप इसी चक्कर में आप कोई भी चीज़ में आपको खुशी नहीं मिल रही है। मैं आपको एडवाइस दे दूँगा कि ये आपके ट्रेट हैं, ये बदलने वाले इतनी जल्दी नहीं है। हो सकता है आफ्टर एज ऑफ 36 आपको कुछ फ़ायदा मिले, लेकिन उससे पहले तो ये बदलने वाले हैं नहीं। तो आप अपने दिल को खुश रखना सीखिए। यहाँ से बैठा हुआ सैटर्न थर्ड हाउस में जब देखेगा तो भाई बहनों के साथ भी प्रॉब्लम देगा, स्ट्रगल बढ़ाएगा, और स्ट्रगल करने के बावजूद आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, आप ऐसा सोचेंगे। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ जी कि यहाँ बैठे हुए सैटर्न से आपको उम्मीद ये रखनी है जी कि जो मिल रहा है उससे खुश हूँ। अगर आप ये उम्मीद लेके चलेंगे तो आपकी ज़िंदगी काफ़ी अच्छी रहेगी। यहाँ बैठा हुआ सैटर्न एट्थ हाउस का होकर लगन में बैठा है तो कुछ ज़रूर फ़ायदा देगा, सडन गेन ज़रूर करवाएगा, इसकी मैं श्योरिटी लेके दे रहा हूँ आपको। लेकिन हेल्थ इश्यूज़ भी दे सकता है। लेकिन आप अपने हेल्थ का ख्याल रखते हुए ये मत भूलिएगा जी कि एट्थ हाउस का सैटर्न आपको डीप नॉलेज भी दिलाएगा। अगर आप डीप स्टडी करना चाहते हैं तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। सातवीं दृष्टि आपके सातवें घर पे पड़ेगी तो मैरिड लाइफ ठीक ठाक रहेगा, अच्छा रहेगा, लेकिन वाइफ को लेके कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी, तो आपको इसका भी ध्यान रखना पड़ेगा। लेकिन ओवरऑल मैरिज लाइफ अच्छी रहेगी, वाइफ आपकी मेरे हिसाब से आपके साथ अच्छा बना के रखेंगी, आपके लिए ख्याल रखेंगी, अच्छा रहेगा। लेस नेक्स्ट होगा कि टेंथ हाउस में सैटर्न बैठेगा। टेंथ हाउस में अगर सैटर्न बैठे, टेंथ हाउस में दृष्टि देगा, सॉरी, और टेंथ हाउस में दृष्टि देके आपके काम में भी दिक्कत है, आप काम से खुश नहीं होंगे। बट मैं आपको एडवाइस ये दूंगा जी कि अगर आप काम में हैं, जॉब में हैं, तो अपनी जॉब सिर्फ सैलरी को देख के करिए और जो मिलता है उसमें खुश रहने की कोशिश करिए। ये था मेरा एनालिसिस सैटर्न का cancer ascendant में अगर फ़र्स्ट हाउस में बैठा हो। आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you.